दोस्तों, जो अंधभक्त मुसलमानों को खासतौर पर पंचर पुत्र मुसलमान कहते हुए चिढ़ाते थे, जो लोग खासतौर पर मुसलमानों को ये कहते हुए चिढ़ाते थे कि आखिरकार मुसलमान पढ़ता लिखता नहीं है और मुसलमान पढ़ लिख करके क्या ही कर लेगा, पर आज का दौर जो है वो बिल्कुल पूरी तरीके से बदल चुका है। आज मुसलमानों के बच्चे जो हैं बड़े-बड़े एग्जाम को क्रैक करके अपनी उपस्थिति को दर्ज करा रहे हैं। ऐसा ही आज हुआ है जो कि रिजल्ट यूपीएससी 2023 का सामने आया, जहां एक दो नहीं बल्कि 30 मुस्लिम बच्चों ने यूपीएससी को क्रैक किया है। और हां, इस खबर के सामने आने के बाद कुछ जो तथाकथित दंगाई पत्रकार हैं वो यूपीएससी जिहाद इसे करार जरूर देते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि मुसलमानों ने अपनी उपस्थिति को जो एजुकेशन में आगे बढ़ाकर के दर्शाया है वो उन तमाम अंधभक्तों के गालों पर तमाचा है जो तस्वीरें लगातार लोगों के सामने आ रही हैं। और तो और इस पर सोने पे सुहागा काम यह हुआ है कि जामिया की फ्री कोचिंग सेंटर से 23 बच्चे जो हैं वो सेलेक्ट हुए हैं। ये भी एक पेट में दर्द जो है उन तमाम अंधभक्तों के हो सकता है। और इन तमाम जो 30 बच्चे जो सेलेक्ट हुए हैं उन लोगों के रैंक क्या हैं और किस तरीके से उन्होंने तमाम चीजों को देखते हुए अपने एग्जाम को, अपनी पढ़ाई पर फोकस करके ये दुनिया को दिखा दिया कि आज के दौर का मुसलमान जो है वो पूरी तरीके से बदल चुका है। वो एजुकेशन में आगे भी बढ़ रहा है और तमाम जगह पर अपनी उपस्थिति को दर्ज करा रहा है। आपको बता दें कि कौन-कौन मुस्लिम बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और क्या उनकी रैंक है। वसीम अहमद भट्ट जो कि ऑल इंडिया रैंक जिनका वो सातवें पर है, मतलब टॉप 10 में अगर बात की जाए तो एक मुस्लिम नाम जो है वो इस लिस्ट में शामिल है वसीम अहमद भट्ट का, जो इंडिया लेवल पर सातवीं रैंक हासिल किए हुए हैं। तो वहीं दूसरा नाम आता है मुस्कान डागर का, जो कि ऑल इंडिया रैंक उनकी 72 है। इसी के साथ साथ नावेद एहसान भट्ट जो कि ऑल इंडिया रैंक जिनकी 84 है, वहीं असद जुबैर जिनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो 86 है, आमिर खान जिनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो एक सौ चौवन है, रूहानी जिनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो एक सौ उनसठ है, आयशा फातिमा जिनकी ऑल इंडिया रैंक एक सौ है। वहीं Sheikh Habibullah all India rank उनकी एक सौ नवासी है। जुफिशान हक जिनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो एक सौ तिरानवे है। मनान भट्ट जिनकी ऑल इंडिया रैंक 231 है। तो वहीं आकिब खान उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो दो सौ अड़सठ है। वहीं मोइन अहमद जिनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो दो सौ छियानवे है। इसी के साथ साथ जो तेरहवीं रैंक है उसमें नाम है मोहम्मद इदुल अहमद जो कि ऑल इंडिया रैंक दो सौ अंठानवे है। वहीं इसके साथ साथ Arshad Mohammad all India rank जिनकी 350 है। वहीं राशिदा खातून जिनकी ऑल इंडिया रैंक पंद्रहवें स्थान पर जो पंद्रहवीं है उनकी तीन सौ चौवन रैंक है। इसी के साथ साथ अगर बात करें सोलहवें कैंडिडेट जिनका एमन रिजवान नाम है, वो उनकी ऑल इंडिया रैंक तीन सौ अंठानवे है। तो वहीं मोहम्मद रिशवीन ऑल इंडिया रैंक उनकी 441 है। मोहम्मद इरफान की ऑल इंडिया रैंक 476 है। तो वहीं सईद महमूद हुसैन की, मोहम्मद हुसैन की ऑल इंडिया रैंक जो है वो 570 है। काजी आयशा इब्राहिम उनकी ऑल इंडिया रैंक 586 है। तो वहीं इसके साथ साथ मोहम्मद अफजल उनकी ऑल इंडिया रैंक 599 है। एस मोहम्मद याकूब उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो 612 है। मोहम्मद शादा उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो 642 है, जिसमें Taskeen Khan all India rank 736 है। तो वहीं मोहम्मद सिद्दीकी शरीफ उनकी ऑल इंडिया रैंक 745 है। वहीं अकीला बीएस उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो 760 है। मोहम्मद बुरहान जमान उनकी ऑल इंडिया रैंक सात सौ अड़सठ है। वहीं फातिमा हैरिस उनकी ऑल इंडिया रैंक 774 है। इसी के बाद बात की जाए इरम चौधरी की तो उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो आठ सौ बावन है। इसी के साथ साथ शरीन शाहना उनकी ऑल इंडिया रैंक जो है वो 913 है। तकरीबन 933 कैंडिडेटों में 30 मुस्लिम बच्चे जो हैं वो सेलेक्ट होकर के यूपीएससी एग्जाम को क्लियर करके अपने मुस्लिम कम्युनिटी का नाम रोशन कर दिया है। और एक इतिहास भी इन तमाम लोगों द्वारा रचा गया है जो इस तरीके से 30 नाम सामने आए हैं। और ये खासतौर पर उन लोगों के गालों पर तमाचा है जो मुस्लिमों की रिप्रेजेंटेटिवनेस को लगातार इस तरीके से दिखाते हैं कि साहब मुस्लिम बच्चे कुछ नहीं कर सकते, मुस्लिम बच्चे अब जो कर रहे हैं वो यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करके अपने देश का, खासतौर पर अपनी कम्युनिटी के नाम को बुलंदियों पर ले जा रहे हैं। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि जो लोग जामिया के बारे में गलतफहमी फैलाते हैं, जो शाहीन बाग को बदनाम करने का ठेका लेते हैं, उसी शाहीन बाग जामिया से 23 बच्चे जो हैं यूपीएससी एग्जाम को तोड़ने में कामयाब हुए हैं। आपको बता दें कि यह तस्वीर खास तौर पर सामने आई है यूपीएससी रिजल्ट की, जो कि 2022 का रिजल्ट जारी किया गया है। रिजल्ट में सेलेक्ट हुए कुल 933 कैंडिडेट की लिस्ट जारी कर दी गई है। सेलेक्टेड कैंडिडेट में से 23 कैंडिडेट वे हैं जो जामिया मिलिया इस्लामिया की आरसीए से चुने गए हैं। जामिया की कोचिंग से चुने गए 23 कैंडिडेट्स में से 12 लड़कियां और 11 लड़के शामिल हैं, जो कि जामिया ने एक अलग इतिहास रच दिया है। जामिया मिलिया इस्लामिया की आवासीय कोचिंग अकादमी से पिछले साल टॉपर श्रुति शर्मा सहित 23 छात्रों ने सिविल सेवा परीक्षा 2021 उत्तीर्ण की थी। इससे पहले जामिया मिलिया इस्लामिया के आरसीए में पढ़ने वाले बावन छात्रों की ने सिविल सेवा मुख्य परीक्षा में कामयाबी हासिल की थी, जिसमें उन तमाम तेईस बच्चों के नाम शामिल हैं जो कि जामिया में पढ़े हुए हैं। इसमें एक नाम आता है अजमेरा शंकर कुमार, जिनकी 35 रैंक है। इसी के साथ साथ दिव्यांशी सिंगला, जिनकी पिचानवे रैंक है। आमिर खान, उनकी एक सौ चौवन रैंक है। एस के हबीबुल्ला, उनकी एक सौ नवासी रैंक है। सुश्री सुवंगी कुतीना, उनका 248 है। आकिब खान, जिनकी तकरीबन जो है दो सौ अड़सठ रैंक है। राशिदा खातून, उनकी तीन सौ चौवन रैंक है। अमीन एमन रिजवान रिजवान उनकी चार सौ तीन सौ अंठानवे रैंक है। तो वहीं पूजा मीना, जो कि जामिया से पढ़ी हुई हैं, उनकी रैंक चार सौ सड़सठ है। मोहम्मद इरफान, जो कि जामिया से पढ़े हैं, चार सौ छिहत्तर रैंक है। श्रुति, उनकी पाँच सौ छह रैंक है। रिप, रिपुति नवीन चक्रवर्ती, उनकी 550 रैंक है। इसी के साथ साथ बात की जाए सैयद मोहम्मद हुसैन की, उनकी 570 रैंक है। तो वहीं काजी आयशा इब्राहिम, उनकी पाँच सौ छियासी रैंक है। इसी के साथ साथ जसकराम सिंह, उनकी पाँच सौ पचानवे रैंक है। इसके साथ साथ अभिषेक देवधिया नाम है, उनकी 610 रैंक है। और अगर बात की जाए अदिति वर्मा, जो कि जामिया से पढ़ी हैं, उनकी छह सौ बावन रैंक है, तो वहीं शमीला चौधरी उनकी 703 रैंक है, पल्लवी की 730 रैंक है, तस्कीन खान की 736 रैंक है, मोहम्मद बुरहान जमान की सात सौ अड़सठ रैंक है, इरम चौधरी की यहां आठ सौ बावन रैंक है। ये तस्वीरें उन लोगों के लिए हैं जो समय समय पर जामिया और मुसलमानों को लेकर के गलतफहमी फैलाते हैं। आज इन मुस्लिम बच्चों ने एक इतिहास रच करके इन तमाम लोगों के गालों पर तमाचा जड़ दिया है। हर एक तस्वीर आपकी यूपीएससी से जुड़ी साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।